Hello, I am your host Aaliya and you are watching Breaking Barriers. इस वक्त हम बात करेंगे United Nations Human Rights Council में एक बहुत ही अहम रेजोल्यूशन ड्राफ्ट पेश किया गया, चाइना के Uyghur muslims का मामला, और वो रेजोल्यूशन रिजेक्ट हो गई, मुस्तरद कर दी गई। इसके हक़ में कितने वोट आए कि इसके ऊपर डिबेट करवाई जाए, इसके ऊपर डिबेट ना करवाई जाए, किन कंट्रीज़ ने ये वोट दिया और वो कौन से कंट्रीज़ हैं जिन्होंने एब्सटेन किया। पाकिस्तान और इंडिया की भी बात करेंगे कि दोनों कंट्रीज़ ने क्या फ़ैसला किया। जब आपको हम बताएंगे तो आपको पता चलेगा कि क्या हुआ है। सबसे पहले तो आपको ये बताएं कि टोटल ह्यूमन राइट्स काउंसिल में 47 मेंबर्स में से 17 ऐसे थे जिन्होंने ये कहा कि हाँ ये डिबेट करवाई जाए, जबकि 19 मेंबर्स ऐसे थे जिन्होंने इस रेजोल्यूशन के ख़िलाफ़ वोट दिया कि नहीं, ये डिबेट करवाने की ज़रूरत नहीं है इसकी। और 11 कंट्रीज़ ऐसे हैं जिन्होंने एब्सटेन किया, इसमें हिस्सा नहीं लिया। पाकिस्तान वो मुल्क है जिसने चाइना के हक़ में वोट दिया, उसने कहा कि नहीं, इसके ऊपर कोई रेजोल्यूशन नहीं होनी चाहिए। अच्छा, इंडिया वो कंट्री है जिसने इसके ऊपर एब्सटेन किया। अब इसके ऊपर बहुत बात की जा रही है और बहुत हैरानी हुई है लोगों को कि ये क्या हुआ, क्योंकि हम देखते रहे कि इससे पहले पाकिस्तान का जो मौक़िफ़ है वो तो हमारे सामने हमेशा से रहा। आपको याद होगा फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर इमरान खान से एक मरतबा सवाल कई मरतबा ये पूछा गया जब Uyghur muslims का, तो उन्होंने उसके ऊपर कन्नी कतरा गए। वो उन्होंने कहा हमारा जो हमें जो बताया जाता है, हमारे सोर्सेज वो बताते हैं कि नहीं, ऐसा कोई मामला नहीं है। अच्छा, इंडिया की तरफ से क्योंकि वक्तन फ़वक्तन ये इशू उठाया जाता रहा है और इसके ऊपर बात की जाती रही है ह्यूमन राइट्स की, वहाँ के Uyghur muslims के हकूक़ की, और बहुत डिफेंड किया जाता रहा है। लेकिन जब ये करारदाद पेश होती है तो इंडिया एब्सटेन करता है। अब ये देखिए कि वहाँ पर इंडिया इतना ताकतवर है कि वो अगर अपने दो तीन कंट्रीज़ को साथ मिला लेता तो चाइना को नाको चने चबवा देता, यानी ये कि चाइना के ख़िलाफ़ ये वाली करारदाद मंजूर हो जाती, ये करवा सकता था इंडिया, क्योंकि इंडिया ने एक तो अपना वोट नहीं दिया, फिर उसके अलावा एक दो कंट्रीज़ को वो और भी कह सकता था कि आप भी दीजिए, कि जैसे मैंने आपको बताया सेवनटीन और नाइनटीन का मामला है, दो वोट का फ़र्क है सिर्फ, लेकिन ऐसा नहीं किया इंडिया ने। अच्छा, इसकी जो बात की जा रही है, जो वजूहात सामने आ रही हैं, वो तो कई एक हैं, हम तमाम लॉजिक्स पे बात किए लेते हैं, लेकिन इस पर इंडिया के स्पोक्स पर्सन अरिंदम बागची की तरफ से भी एक स्टेटमेंट आ गई है। पहले मैं वो आपके सामने रखे देती हूँ कि उनका क्या कहना है कि उन्होंने इसके ऊपर चाइना के ख़िलाफ़ वोट क्यों नहीं किया। The human rights of the people of Uyghur should be respected and guaranteed. We hope that the relevant party will address the situation objectively and properly. अच्छा, फिर ये भी उनका कहना था कि India remains committed to upholding all human rights. India's vote is in line with its long held position that country specific resolutions are never helpful. India favours a dialogue to deal with such issues. अब देखें, इसमें दो तीन पॉइंट्स निकल रहे हैं। एक तो उनका ये कहना है कि हमेशा से जो उनकी पॉलिसी रही है भारत की, इंडिया की, वो न्यूट्रलिटी की तरफ रही है और स्पेसिफिक जो किसी कंट्री के अंदर के मामलात होते हैं उसके ऊपर इस तरह की कोई भी रेजोल्यूशन पास करने का या इस तरह का कोई स्टेप लेने का कोई फ़ायदा नहीं निकलता। अच्छा, अब क्या इसको इस तरह भी देखा जा सकता है कि देखें, क्या ये एक बहुत इंटेलिजेंट मूव इंडिया ने अपने हक में की है? वो इसलिए कि चाइना को बहुत इजीली इसके ऊपर वो शिकस्त दे सकता था। इस वक्त जो चाइना इसको अपनी विक्ट्री करार दे रहा है उसकी वजह यह है कि इंडिया भी उन कंट्रीज़ में शामिल है जिसने एब्सटेन किया। बहुत आसानी से चाइना को इसके ऊपर मात दी जा सकती थी। नेपाल को मिला लेता, कोई और कंट्री एक दो जो ऐसे हैं, जिस तरह मैंने आपको बताया कि कौन कौन से कंट्रीज़ जो हैं उन्होंने किस में किया, उनमें से किसी एक को भी वो दो को कह देता तो वो भी इंडिया का साथ दे देते अगर, तो ये वाली जो करारदाद है वो चाइना के ख़िलाफ़ मंजूर हो जाती। ऐसा नहीं किया गया। अब उसमें और भी बहुत सी बातें हो सकती हैं। एक तो ये कि आप अपने दुश्मन को कहते हैं ना कि दोस्त को करीब रखो या ना रखो, अपने दुश्मन को अपने से ज़्यादा करीब रखो। तो मुझे लगता है कि यहाँ पर कुछ इसी तरह की जो स्ट्रेटजी है वो अपनाई गई है इंडिया की तरफ से। वो ऐसे है कि अगर इंडिया ने चाइना को बताया कि देखो यहाँ पर हम तुम्हारे ख़िलाफ़ वोट कर सकते थे, हमने नहीं किया, इंडिया का अपना कोई ऐसा मामला आता है अगर, तो उस वक्त चाइना को सोचना पड़ेगा और वो कोई भी ऐसा वोट करते हुए उसके ऊपर बेशक इंडिया उसको कहे या ना कहे, उसके ऊपर बर्डन ये ज़रूर होगा कि ये वाली जो वोटिंग हुई थी इसमें भारत ने मेरे ख़िलाफ़ वोट नहीं दिया था, एब्सटेन कर गया था, तो क्या उसको भी एब्सटेन करना चाहिए, उसको सोचना पड़ेगा कहीं ना कहीं। ठीक है, एक तो ये बात। अच्छा, फिर इसके अंदर एक और बात ये कि जो अमेरिका है, आप ये देखें कि अमेरिका तो ये चाहता था जितना भी वेस्ट है, जितने कंट्रीज़ हैं उन सब ने, वो कनाडा, यूके, यही तो कंट्रीज़ लेकर आए हैं, इन्होंने तो ये किया। इसमें एक चीज़ बड़ी अहम है और वो ये है कि इसको इस तरह लिया जा रहा था कि ये developing countries versus developed countries है, यानी ये कि जो वेस्ट की डेवलप्ड कंट्रीज़ हैं वो एक डेवलपिंग कंट्री के ख़िलाफ़ एक ऐसी करारदाद लेकर आई है। एक ये भी वहाँ पर इशू बन गया था, आ, यानी इस तरह इस तरीके से भी इसको देखा जा रहा है या सोचा जा रहा है। कही जा सकती है कि जी वेस्ट जो है वो किसी कंट्री के ख़िलाफ़ ऐसी करारदाद लेकर आ रहा है, ये वाली इसमें एलिमेंट भी मौजूद है। तो इसमें अगर ये कंट्रीज़ ऐसे जो कि अभी आगे बढ़ रहे हैं वो ये सोचें कि नहीं, हम अपने ख़िलाफ़ किसी जो पावर्स हैं, सुपर पावर्स हैं, कुछ और जो पावरफुल कंट्रीज़ हैं, उनकी कोई ऐसी करारदाद अगर मिलकर कोई किसी के ख़िलाफ़ भी आ, पास ना होने दें तो ये जीत है। तो इस तरह से ये इन कंट्रीज़ की जीत कही जा सकती है, इसको ऐसे क्या ऐसे भी देखा जा रहा है। अच्छा, फिर इसमें एक और बात भी है और वो ये है कि जो अमेरिका है वो इस वक्त, हालांकि उसके इंडिया से बड़े अच्छे ताल्लुकात हैं, लेकिन इसके बावजूद अमेरिका ये चाहता था कि ये करारदाद चाइना के ख़िलाफ़ पास हो, लेकिन इंडिया ने ऐसा नहीं किया, एब्सटेन कर गया। तो एक तरह से हम कह सकते हैं कि कोई उसने भार नहीं लिया अमेरिका का, उस तरफ नहीं देखा। अब देखें, ये इसको ये एक इस बहुत अंदर की इन डेप्थ ये पॉलिसीज़ हैं, जिस तरह बल्कि मैं देख रही थी कि जो आ, इंडिया के एक्सटर्नल मिनिस्टर जयशंकर, वो भी एक जगह पे जब यूनाइटेड नेशंस में उन्होंने स्पीच की तो उन्होंने क्या बात की थी, उन्होंने ये की थी कि जो उनकी पॉलिसी है वो पॉलिसी न्यूट्रलिटी की है और वो आगे बढ़ने की, तरक्की करने की, कि भारत सब कुछ, सारी जंगें, सारी लड़ाइयाँ, सारे झगड़े पीछे रखकर इस वक्त सिर्फ और सिर्फ आगे बढ़ने के चक्कर में है। उसकी कोशिश ये है कि बस दौड़ लगाओ, इस दौड़ में सबसे आगे निकलो। अब आप देख लेना वहाँ पर जो टेक कंपनीज़ की जो वहाँ पे सिचुएशन जिस तरीके से तरक्की हो रही है, वहाँ पे आईटी का आप देख लें, हमने कई मरतबा बात की, बल्कि मैं देख रही थी कि जो टूरिज़्म की बात जब हो रही थी तो एक ख़बर और भी आ रही है जिसमें ये कहा गया है कि जम्मू एंड कश्मीर जो है वहाँ पर 16.2 मिलियन टूरिस्ट इस ईयर में उन्होंने टूरिज़्म हुआ है, 16.2 मिलियन टूरिस्ट कहे जा रहे हैं। और ये मैं आपको रॉयटर्स की न्यूज़ बता रही हूँ, और ये कहे जा रहे हैं कि first time in 75 years इतना ज़्यादा टूरिज़्म वो कश्मीर में आया है। अच्छा, अब फिर उसी के साथ हम ये देख रहे हैं कि जिस तरह आईफोन 14 वो मैन्युफैक्चरिंग अब स्टार्ट हो गई इंडिया में, फिर उसी तरीके से हमने देखा 5G आ गया। फिर इसके अलावा तो वो मैं हमने ये भी बताया 1.2 ट्रिलियन डॉलर्स का जो है वो कोई एक कॉन्ट्रैक्ट, एक प्रोजेक्ट है, कितने ट्रिलियन डॉलर्स का कोई और प्रोजेक्ट है, पूरी दुनिया से जो वहाँ पर इन्वेस्टमेंट आ रही है कितने हज़ार करोड़ कश्मीर में, वो अलग है। तो अब स्पेस का भी बल्कि मैं देख रही थी एक स्पेस मिशन के हवाले से भी कुछ आ रही थी, वो एक और अलग हम वीडियो में उसके ऊपर बात करेंगे। तो ऐसा महसूस होता है कि इंडिया बस इस दौड़ में आ गया, वो कह रहा है कि हमने और किसी तरफ नहीं देखना, क्योंकि अगर और किसी तरफ फंस गए तो वो, वो काम जो है तरक्की का रुक जाएगा। जब आप देखें इसके अंदर एक और बात, क्योंकि अभी इंडिया और चाइना का जो बॉर्डर का इशू था वो काफ़ी हद तक जो रिज़ॉल्व हुआ, दोनों मुल्कों की फ़ौजें जो हैं वो पीछे हटी। उससे पहले बात की गई थी कि तब तक कुछ नहीं, कोई बात नहीं हो सकती जब तक ये नहीं होगा। उसके बाद जब ये हो गया तो हमने देखा कुछ बातचीत भी हुई और उसके बाद अब ये करारदाद हुई है। तो इंडिया ने अपना एक जेस्चर भी शो करवा दिया चाइना को कि ठीक है, हम अगर इस तरह से हुए तो उस तरीके से भी हम तुम्हारे कोई ख़िलाफ़ कोई काम नहीं कर रहे, जिससे हमें जो है वो क्या। अच्छा, फिर इसको ये भी देखें कि इससे फ़ायदा क्या होता। ये अलग बात है कि ह्यूमन राइट्स को हम इसको कंडेम कर सकते हैं, हम इसको ये कह सकते हैं देखें ह्यूमन राइट्स का मामला था, उसकी होना चाहिए था, लेकिन अगर हम किसी कंट्री के पॉइंट ऑफ व्यू से देखें तो उनको क्या फ़ायदा होता, यानी पर्सनली जो है वो कोई एज सच एजेंडा नहीं होना होना था किसी भी कंट्री का। हम तो ये बात इसलिए नहीं कर सकते कि जी गलत किया कि पाकिस्तान ने खुद गलत किया, हमने तो खुद गलत किया, हमने जो Uyghur muslims हैं उनके करारदाद नहीं होनी चाहिए। हमने तो चाइना के हक़ में वोट दिया उसको, ना हमने एब्सटेन किया। तो हम अभी तक अपनी उसी पॉलिसी के साथ हैं, लेकिन हम ये देख रहे हैं कि वहाँ से एक ऐसी न्यूट्रलिटी की पॉलिसीज़ चल रही हैं जिसमें प्रेसिडेंट पुतिन को खड़े होकर ये कह दिया जाता है कि ये जो आपने जंग वंग की है ना, ये जंग का कोई करने का ये एरा नहीं है, ये कोई वक्त नहीं है कि आप जंग स्टार्ट कर देते हैं। और फिर पूरी दुनिया को बताया जाता है कि ये टाइम नहीं है जंग का, आप कहाँ फंस रहे हैं जंगों में, ये इतनी बड़ी बात कह दी जाती है। ठीक है, अब अपने ऐसे दोस्तों को भी जो बुरा मान सकते हैं और अपने अपोनेंट्स के सामने भी जो इसको एक वो समझ सकते हैं चैलेंज, ये डिबेट ना करवाई जाए। इसके लिए जिन कंट्रीज़ ने वोट दिए वो ज़्यादा कंट्रीज़ ऐसे हैं जो कि मुस्लिम मेजॉरिटी कंट्रीज़ हैं, जिसमें Pakistan, Indonesia, Qatar, UAE, Kazakhstan, Sudan, Uzbekistan शामिल हैं। अब देखें ये रेजोल्यूशन जिन कंट्रीज़ ने पुश की थी वो Canada, Denmark, Finland, UK, US, Iceland, Norway and Sweden, ये सब कंट्रीज़ की को स्पॉन्सर्ड ये वाली रेजोल्यूशन थी। अच्छा, फिर इसके अलावा हालांकि चाइना बहुत अरसे से इसके ऊपर क्रिटिसिज्म उसके ऊपर आ रहा था, वो बार बार उससे इनकार कर रहा था और इसके ऊपर वीगर वीगरों से ये धोखा है ये भी कहा गया है एक कांग्रेस मेंबर की तरफ से। और फिर और भी कई ऐसी चीज़ें आई हैं जिस पे इसको कंडेम किया गया है कि ये करारदाद क्यों पास नहीं हुई ह्यूमन राइट्स के हवाले से, ख़ास तौर पर इसको इसी तरह देखा जा रहा है। लेकिन हम तो बात करें कि इस वक्त जो जियो पोलिटिकल सिचुएशन है, हम तो उसकी बात करें ना कि कंट्रीज़ कैसे देख रहे हैं अपने मामलात। अब जिस तरह मैंने कहा कि अगर हम किसी को कंडेम करें तो सबसे पहले तो वो ये कहेगा कि तुम्हारे तो अपने कंट्री ने जो है वो इस करारदाद के ख़िलाफ़ दिया है, हम तो खुद जो है हमारी तरह हम तो हम तो अपने आप को कंडेम करते हैं कि ये क्या है। इंडिया के इस स्टैंड में एक और बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि इस्लामिक काउंसिल की परमानेंट सीट होल्ड करने का ख्वाहिशमंद है। अब उस पर अगर चाइना इसके ख़िलाफ़ कर देता है वोट तो फिर नहीं ऐसा हो सकता। तो उसके लिए ज़रूरी है कि चाइना भी इंडिया के हक़ में वोट करे या वो इंडिया के ख़िलाफ़ वोट ना करे। तो जैसा मैंने आपको पहले ये बात कही कि जो अक्लमंद होते हैं वो ये करते हैं कि अपने दुश्मन को अपने दोस्त से ज़्यादा करीब रखते हैं। तो ये मूव ले लिया इंडिया ने चाइना के ख़िलाफ़ वोट ना करके। अब देखते हैं कि आगे क्या होता है। क्या चीन भी इसको इसी तरह देखेगा और कोई ऐसा मौका आए तो वो इसी तरह का उसको जवाब देना पड़ेगा, या वो इससे अपर उस पर हैंड रखेगा और या वो इससे ऊपर रहेगा, वो कहेगा कि नहीं बस ठीक है, मर्ज़ी है, कर देते मेरे ख़िलाफ़, नहीं किया तो ओके, मेरी मर्ज़ी है, मैं जिसको करना चाहूँगा उसको करूँगा। ये भी हो सकता है। ऊपर जो ह्यूमन राइट्स की ऑर्गेनाइजेशंस हैं, तंजीमें हैं, वो इसको कैसे लेंगी, आगे इसको कैसे बढ़ाएंगी, क्या ये वीगर्स का मामला ख़त्म हो गया? मैंने आपको बताया कि इंडिया का जो स्टेटमेंट आई है वो फिर उनके हक़ में बात कर रही है। तो वीगर्स का इशू मरेगा नहीं, ख़त्म नहीं होगा, वो चलता रहेगा। अब देखते हैं कि दोबारा करारदाद की कब बारी आती है, कब पेश होगी या क्या होगा। इजाज़त दें, दोबारा मुलाकात होती है।